नमस्ते, जय हिंद। नाउ अभी recently Indo Russian venture BrahMos aerospace ने अरेबियन सी में ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया, जिसके बाद indian navy BrahMos एरोस्पेस को 200 ब्रह्मोस सुपरसोनिक cruisemissiles देने का ऑर्डर देने वाली है, जिसकी टोटल वर्थ 2.5 बिलियन यूएस डॉलर है। ऑर्डर मिलने के बाद indian navy इन्हें अपने फ्रंट लाइन वॉरशिप्स में तैनात कर देगी। नाउ यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ब्रह्मोस की ये 200 मिसाइलें पहले से ज़्यादा खतरनाक होंगी। इसकी रेंज होगी 400 किलोमीटर। ये मिसाइलें थोड़ी स्पेशल इसलिए है क्योंकि इसमें सीकर और बूस्टर लगे होंगे। देखिए, मिसाइल के लॉन्च होने के बाद बूस्टर का काम होता है मिसाइल को एक इनिशियल एक्सेलरेशन देना। इससे मिसाइल की स्पीड और भी बढ़ जाती है। एक बार बूस्टर अपना काम खत्म करने के बाद मिसाइल से अलग होकर नीचे गिर जाता है। इसके बाद सीकर का काम होता है मिसाइल को गाइड करना ताकि ये अपने टारगेट को लोकेट और ट्रैक कर सके। ये बेसिकली एक रडार सिस्टम होता है जो मिसाइल के एकदम आगे लगा होता है, जो कंटिन्यूअसली रेडियो वेव्स भेजकर मिसाइल को इंफॉर्मेशन देता रहता है ताकि ये अपने टारगेट के डिस्टेंस, डायरेक्शन और स्पीड को कैलकुलेट करता रहे और अपने टारगेट पर प्रॉपर तरीके से हिट करे। The missile system has made significant advancements in the last few years after the Indo-Russian joint venture company increased its strike range from 290 kilometer to more than 400 kilometer. Now देखिए, हमारा भारत बहुत तेज़ी से आत्मनिर्भर बनता जा रहा है। रिसेंटली कुछ सालों में हमारी defenseindustry में काफ़ी ग्रोथ आया है। रशिया से हमने वेपन्स इंपोर्ट करना 19% तक रिड्यूस कर दिया है। यहाँ पर आप ये आर्टिकल देख सकते हो, self reliant India scheme in the defence sector reduce the import of weapons from Russia by 19%। Stockholm International Peace Research Institute SIPRI के रिपोर्ट के अनुसार रशिया अभी भी भारत का लार्जेस्ट आर्म सप्लायर है, मगर 2018 से 2022 के बीच में रशिया से हमारा आर्म्स इंपोर्ट जो 65% था वो अब घटकर 45% तक आ गया है। अभी रिसेंटली आप देखो, न्यू दिल्ली में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल डीएसी की बैठक में हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने 70,584 करोड़ रुपए के स्वदेशी हथियारों को खरीदने की मंजूरी दी है, जिसमें ब्रह्मोस चॉपर्स, आर्टिलरी गन्स जैसे और भी बहुत सारे डिफेंस हार्डवेयर इक्विपमेंट्स खरीदे जाएंगे। नाउ अब यहाँ पर ये डिस्कस कर लेते हैं कि इस सत्तर हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए के डिफेंस परचेज में क्या-क्या वेपन्स खरीदे जाएंगे। सबसे पहले देखिए, बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का प्रपोजल है जिसमें साठ यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स मरीन लिए जाएंगे, जिनको डेवलप करेगी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स। इसी के साथ तीन हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए का एक और प्रपोजल है जिसमें इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए nine A L H mark three choppers purchase किया जाएगा। दूसरा सबसे बड़ा प्रपोजल है बीस हज़ार करोड़ रुपए का, जिसमें दो सौ पच्चीस ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल्स खरीदे जाएंगे। इसके ऑर्डर्स, जैसा कि मैं पहले भी कह चुका हूं, ब्रह्मोस एरोस्पेस को दिया गया है। तीसरा ऑर्डर है आठ हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ रुपए का, जिसमें तीन सौ सात advanced towed artillery gun systems खरीदे जाएंगे। इनका ऑर्डर दिया गया है भारत फोर्ज और टाटा एडवांस्ड सिस्टम्स को। इसके अलावा तेरह सौ करोड़ रुपए का ऑर्डर दिया गया है जिसमें medium speed marine diesel engine को पहली बार भारत में मैन्युफैक्चर किया जाएगा, जो कि कंप्लीटली मेड इन भारत होगा। नाउ देखिए, भारतीय होने के नाते आपको ये जानकर बहुत गर्व होगा कि इन तीन सालों में हमने टोटल ढाई लाख करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का made in Bharat military equipments manufacture किया है। आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि भारत का डोमेस्टिक डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बहुत ही तेज़ी से ग्रो कर रहा है। हमारी सरकार डोमेस्टिक डिफेंस इंडस्ट्रीज़ को पूरा सपोर्ट दे रही है ताकि हमारी डिफेंस नीड्स को पूरा करने के लिए हमें कहीं बाहर से हथियार ना खरीदना पड़े या बहुत कम खरीदना पड़े। नाउ इसके साथ मैं एक और चीज़ ऐड कर दूं कि भारत सरकार धीरे-धीरे देश में एक प्रॉपर डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम तैयार कर रही है। आत्मनिर्भरता और मेक इन इंडिया के गोल को पूरा करने के लिए भारत सरकार ने दो डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स एस्टेब्लिश किए हैं। एक है उत्तर प्रदेश में और दूसरा है तमिलनाडु में। According to estimates, the Indian armed forces are projected to spend around one thirty billion U S dollars in capital procurement over the next five years. The government has been focusing on reducing dependence on imported military platforms and has decided to support domestic defense manufacturing. जिसके बाद से आप देखो मेड इन इंडिया के वेपन्स एक्सपोर्ट में एक ट्रिमेंडस ग्रोथ आया है। इंडिया का डिफेंस एक्सपोर्ट्स तेरह हजार करोड़ रुपए को क्रॉस कर चुका है। यहाँ पर आप ये आर्टिकल देख सकते हो, India rising up the defence exports ladder. 2025 तक हमारा एक्सपोर्ट्स टारगेट 36,500 करोड़ रुपए तक पहुंचने वाला है, क्योंकि देखिए जो छोटे-छोटे एशियन कंट्रीज़ हैं ये सब भी भारत के साथ डिफेंस पार्टनरशिप में आना चाहते हैं। ये सभी देश मेड इन इंडिया वेपन खरीदना चाहते हैं। अभी पिछले साल आप देखो फिलीपींस और भारत के बीच में BrahMos मिसाइल को लेकर 375 मिलियन यूएस डॉलर की एक डील फाइनल हुई थी, जिसमें भारत फिलीपींस को अभी कुछ ही महीने के अंदर अंदर डिलीवरी कर देगा। नाउ फिलीपींस पहला ऐसा देश बन गया है जिसे भारत अपने मिसाइल सिस्टम एक्सपोर्ट करेगा, जिसको देखकर साउथ ईस्ट एशिया के और भी देश जैसे वियतनाम और थाईलैंड ने भी BrahMos मिसाइल को खरीदने की इच्छा जताई है। While the Philippines has become the first nation to which India will export the missile system, sources said that several other nations in Southeast Asia have expressed interest in buying it, including Vietnam and Thailand. Now अभी रिसेंटली हमारे आर्मी चीफ मनोज पांडे साहब ने भी कहा कि इंडियन मिलिट्री खुद को मॉडर्नाइज करने के लिए कई तरह के मेजर्स ले रही है। इससे हम अपने नीश टेक्नोलॉजी के पोटेंशियल को पूरी तरह से एक्सप्लॉयट करेंगे। इंडियन मिलिट्री अभी अपना पूरा फोकस अपने सर्विलेंस, कम्युनिकेशन और वेपनरी सिस्टम को मॉडर्नाइज करने में लगा रही है और हमें आशा है कि ऐसा करने पर हम मॉडर्न वॉरफेयर सिस्टम के अकॉर्डिंग अपनी ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ को और भी ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे। इसके साथ आर्मी चीफ ने कहा कि जब तक देश आत्मनिर्भर नहीं बनेगा और उनके पास सुरक्षित सप्लाई चेन्स नहीं होंगी, तब तक उनके देश में सुरक्षा की चिंता हमेशा बनी रहेंगी और उस देश के लिए भविष्य में आगे बढ़ना बहुत मुश्किल होगा। उन्होंने कहा कि आत्मनिर्भरता के लिए ज़रूरी है कि देश में एक सशक्त सप्लाई चेन बने और हम अपने देश में बनाए हुए प्रोडक्ट्स को खरीदने की कोशिश करें। नाउ भारत सरकार जिस तरह से made in India defence equipments को सपोर्ट कर रही है, आप इसको लेकर क्या सोचते हो? कितने खुश हो आप इस डेवलपमेंट को लेकर? मैं जेन्युइनली आप सभी के ओपिनियंस जानना चाहूँगा। कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियंस लिखिए। I wish you all a very good health. जय हिंद।